corona महामारी के दूसरे फेज को लेकर न केवल विश्व स्तर बल्कि देश के विशेषज्ञों ने भी सतर्कता बरतने की हिदायत जारी की है। यहाँ तक कि मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन अनिवार्य रूप से करने की अपील भी की जा रही है। तमाम प्रयासों के बावजूद कुछ लोग लापरवाह दिखाई देने तथा इससे अन्य लोगों के बाधित होने की संभावना के चलते गत अनेक दिनों से बिना मास्क निकलने वालों के खिलाफ जुर्माने की कार्रवाई तो की जा रही है, किंतु आलम यह है कि कार्रवाई के बाद भी नियमों का उल्लंघन करने वालों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही है। गुरुवार को मनपा के NDS दस्ते की ओर से कुल 302 लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर एक लाख इक्यानवे हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। मास्क पहनने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए लगातार जनजागृति करने के बाद भी इसका उल्लंघन देखते हुए मनपा की ओर से बिना मास्क पाए जाने पर दो सौ रुपए का जुर्माना ठोकने का निर्णय लिया गया था। इसके बाद भी नियमों का उल्लंघन करने वालों का आंकड़ा बढ़ने से जुर्माने की राशि बढ़ाकर पाँच सौ रुपए कर दी गई। इसके बावजूद इसमें कमी आने का नाम नहीं ले रही है। दस्ते की ओर से की जा रही कार्रवाई में अब तक कुल सत्रह हजार चार सौ दो लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर कुल सत्तर लाख उनसठ हजार का जुर्माना वसूल किया गया है।